ये, ठीक है, हाँ, मतलब मैंने कहा कि भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं, इनके द्वारा एक निबंध चिंतामणि भाग एक जो था, ये क्या था? ये निबंध संग्रह था। और ये निबंध संग्रह जो है, पूछा जा रहा है कि भाई ये किस नाम से पहली पहली बार प्रकाशित हुआ था, तो आपके राइट आंसर हो जाता है विचार वीथी। चूँकि विचार वीथी जो है वही तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना है, और कौन सी इसमें है, है ना? तो विचार वीथी नाम से ये क्या था, तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा क्या? विचार वीथी। ठीक है, हाँ, आशीष गुप्ता, ठाकुर के के चौहान, आज कुलदीप सर की क्लास नहीं चली है, कल चलेगी। आज कुछ लैपटॉप में गड़बड़ी हो जाने के कारण नहीं चली है। हाँ बिल्कुल, सामान्य हिंदी वाले प्रिंसेस रिया देखें, आशीष गुप्ता जी बिल्कुल थ्री वाला बिल्कुल राइट है। चलिए सेकंड क्वेश्चन आपका है, आलोचना का उत्कर्ष किस लेखक की आलोचनात्मक कृतियों से माना जाता है? आलोचना का उत्कर्ष, हम बात कर रहे हैं आलोचना का, तो एक ही आलोचक, देखिए आप मेरे कोई भी पेपर उठाकर देख लीजिए, क्वेश्चन आपको रिपीटेड नहीं मिलेंगे, इसलिए सारे question paper अगर आप कर लेते हैं मेरे जितने भी हैं तो आप बिल्कुल टॉप करेंगे, मुझे बिल्कुल मुझे बिल्कुल ये विश्वास है। करिश्मा बिन मोहित जी, हाँ बिल्कुल आचार्य रामचंद्र शुक्ल यहां पे सही हो गया है। देखो भाई उत्कर्ष जी ने इसका राइट आंसर दे दिया है, ठीक है। चलो भाई थर्ड यहां पर भी आपका राइट है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना का उत्कर्ष इनकी आलोचनात्मक कृतियों में देखने को मिला है और आलोचना का उत्कर्ष इन्हीं के माध्यम से प्रारंभ हुआ था और इन्हीं के माध्यम से आज की आलोचना इतनी गहरी हो चुकी है, इतनी पल्लवित हुई है। द्विवेदी युग की पत्रिका नहीं है, अब आप ध्यान दीजिएगा, नहीं है की बात की जा रही है, इंदु, प्रभा, मर्यादा या फिर हिंदी प्रदीप। बताओ इनमें से कौन सी पत्रिका द्विवेदी युग की नहीं। एक बार शेयर कर दें मेरे प्यारे बच्चों, शेयर करो। प्रणव सिंह, सूरज कुमार, वैशाली वैश्य एंड प्रणव सिंह जी, सतन जी और हाँ प्रतीक, अच्छा प्रतिज्ञा यदुवंशी, ठीक है, सचिन रॉय सोनी, रवि प्रजापति, भैया शेयर कर दो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है मॉक टेस्ट का। देखो मॉक टेस्ट आपके लिए हम बनाते हैं, आज 42 नंबर का मॉक टेस्ट था, डिस्क्रिप्शन में सेकंड या थर्ड लिंक आपको मिल जाएगी, वहां से आप देख लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में हमने सेंटर लिस्ट की भी लिंक दे दी है, तो वहां से आप सेंटर लिस्ट भी आप देख सकेंगे। ओके, तो सेंटर लिस्ट भी आप देख लीजिएगा। आप अपडेट हुई है, दो जिलों की ज्यादा अपडेट हो गई हैं, अगर आपके जिले की नहीं आए जरूर देख लीजिएगा।
तो यहाँ पर इंदु प्रभा मर्यादा और हिंदी प्रदीप में से द्विवेदी युग की पत्रिका, तो मैं आपको बता दूँ, देखो इंदु भी द्विवेदी युग की पत्रिका थी, जो प्रभा थी वो भी द्विवेदी युग की पत्रिका थी, मर्यादा भी द्विवेदी युग की पत्रिका थी, लेकिन जो हिंदी प्रदीप है ये बालकृष्ण भट्ट की थी, ठीक है। ये किसकी थी? ये बालकृष्ण भट्ट की थी। और बालकृष्ण भट्ट आप जानते हैं कि ये भारतेंदु युग के थे, ठीक है, ये भारतेंदु युग के थे, ठीक है, भारतेंदु युग के थे, इसलिए यही जो है आपका राइट आंसर फोर्थ हो जाएगा हिंदी प्रदीप। बिल्कुल जिन बच्चों ने डी आंसर दे दिया है बिल्कुल सही हो गया है, ठीक है। करिश्मा बिन जी और प्रीशा रामोतार आशीष गुप्ता। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, है ना। द न्यूज जी हैं और प्रणव हैं, आकांक्षा भदौरिया हैं, लाइफ हैं और गुनगुन पॉपुलर जी हैं, है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है तपोभूमि। ये तपोभूमि रचना किस विधा पर आधारित है? तपोभूमि की विधा पूछी गई है, तपोभूमि की विधा पूछी गई है। तपोभूमि की क्या विधा है आप बताइए। डिस्क्रिप्शन में हम लिंक हमेशा दे देते हैं, इस पेपर की PDF जरूर डाउनलोड कर लेना। PDF अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमने ऑलरेडी पहला लिंक दे दिया है और हमेशा उससे ही आप पुराने पेपर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो तपोभूमि किस विधा की रचना है? कहानी है, नाटक है, उपन्यास है या फिर निबंध है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उपन्यास। और तपोभूमि किसकी उपन्यास है यह भी हम आपको बता देते हैं। तपोभूमि किसकी उपन्यास है यह भी हम आपको बता देते हैं। तो तपोभूमि जो उपन्यास है इसके लेखक दो लोग हैं, एक और दो। यहां क्यों हमने एक दो डाला है? क्योंकि जो तपोभूमि है इसके लेखक दो लोग हैं। एक तो जैनेन्द्र कुमार जी हैं। कौन है? एक तो जैनेन्द्र कुमार जी हैं, जैनेन्द्र कुमार, याद रखना इस तप, तपोभूमि के लेखक जैनेन्द्र कुमार भी हैं और ऋषभ, ऋषभ चरण जैन भी हैं, ठीक है, ऋषभ चरण जैन, ठीक है, ऋषभ चरण जैन, समझ गए आप। ऋषभ चरण जैन और जैनेन्द्र कुमार दो लोग इस उपन्यास के लेखक हैं, समझिएगा, इसलिए कभी भी बहस मत करना। हाँ फिर ठीक है। प्रतिज्ञा, प्रतीक, अच्छा प्रतीक यदुवंशी, चलिए भाई प्रतीक यदुवंशी, एक में ही लिखा है आपने, स्पेस नहीं छोड़ा तो हम उसको प्रतीक का प्रतीक क्या पढ़ लिए, ठीक है। चलो भाई देखो एक बार शेयर कर दो, लोग मुझे लगता है भी जान नहीं पाए हैं, तो एक बार शेयर कर देना भैया, शेयर जरूर करो भाई, है ना। शेयर करने से ही क्या होता है, आप अगर मेरा भला चाहेंगे तो आपका भी भला ईश्वर चाहेगा, है ना। तो ये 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 जो है आप शेयर करिए, ठीक है। तो रेखा चित्र विधा पर आधारित रचना कौन सी है? मुद्रा राक्षस है, अतीत के चलचित्र है, अंतरिक्ष की यात्रा है या फिर साहित्यालोचन है? तो आप जानते हैं कि अतीत की चलचित्र जो है ये महादेवी वर्मा की रचना है। किसकी है? महादेवी वर्मा की। चूंकि महादेवी वर्मा एक कवयित्री थी, लेकिन इन्होंने रेखा चित्र पर भी बहुत बड़ा काम किया है, इसलिए सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाता है। रेखा चित्र विधा की जो रचना है वो आपकी क्या है, क्या है भैया? अतीत के चलचित्र। अच्छा, यहां पर फिर पूछा गया है कि किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान मिला था। अब ये तो बड़ा टिपिकल क्वेश्चन है। अगर कहीं इस ऑप्शन में रामधारी सिंह दिनकर लगा दिए जाएं, रामधारी सिंह दिनकर लगा दिए जाएं तो आप क्या करेंगे बोलो? रामधारी सिंह दिनकर जैसे ही ऑप्शन में आया आप क्या करेंगे? अब आपको क्या हो जाएगा, बड़ा ही कंफ्यूजन। दिनकर लगाएं कि मैथिली शरण लगाएं, सर कौन सा सही होगा, सर कौन इसमें लगाएं, इसमें तो दोनों सही हैं। अरे दोनों सही हैं, बिल्कुल दोनों सही हैं। अब दोनों सही है ना तो सही है, दोनों लगाओ। लेकिन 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 ध्यान देना है, ये थे फर्स्ट और ये थे सेकंड। ये फर्स्ट राष्ट्र कवि की उपाधि इनको दी गई थी, सेकंड रामधारी सिंह दिनकर को दी गई थी। तो प्राथमिकता आप किसको देंगे? मैथिली शरण गुप्त को। इसलिए जो राष्ट्र कवि का सम्मान है वो मैथिली शरण गुप्त को प्राप्त हुआ है। दूसरे सेकंड सेकंड टर्म पर जो है रामधारी सिंह दिनकर को मिला था, है ना। चलिए तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष बताइए। देखिए तार सप्तक इतना महत्वपूर्ण है कि आप बिल्कुल सोच भी नहीं सकते कि यहां से एक क्वेश्चन हमेशा बोर्ड परीक्षा में बना है और हमेशा बनता रहेगा। तीसरा सप्तक के प्रकाशन की हम बात करते हैं, तीसरा सप्तक के, ठीक है। तो आप तीसरा सप्तक बताइए, जो तीसरा सप्तक है ये भाई कब प्रकाशित हुआ था? तो हम आपको यहां पर डिटेल्ड आंसर देते हैं। अगर हम बात करें तार सप्तक की, अगर हम बात करें तार सप्तक की, अगर हम बात करें दूसरा सप्तक की, अगर हम बात करते हैं दूसरा सप्तक की, ठीक है, सप्तक, और अगर हम बात करते हैं तीसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, और बात करते हैं चौथा सप्तक, चौथा सप्तक, ये चार सप्तक जो थे, तो इसमें प्रथम का नाम था तार सप्तक, दूसरे का नाम था दूसरा सप्तक, इन तीनों में तार शब्द नहीं लगा, ये ध्यान दीजिएगा, और इसमें प्रथम शब्द नहीं लगा, अगर प्रथम लगा दिया जाए तो इसका नाम गलत हो जाएगा। अज्ञेय जी प्रवर्तक थे। 1943 में जैसे ही प्रयोगवाद प्रारंभ होता है तार सप्तक उसी के साथ छपता है। तार सप्तक में कितने कवि थे? तो सात कवि थे। तार सप्तक, प्रथम तार सप्तक यानी तार सप्तक का संपादन 1943 में अज्ञेय जी ने किया, फिर इसके आठ साल बाद उन्नीस सौ इक्यावन में किया, फिर इसके आठ साल बाद उन्नीस सौ उनसठ में किया, फिर इसके 20 साल बाद उन्नीस में चौथे सप्तक के संपादन के बाद सप्तकों का क्रम बंद हुआ। अब इसमें राइट आंसर पूछ रहा है तीसरे का, तो तीसरे का क्या निकला? उनसठ। तो यहां पे आप फोर्थ इसका राइट आंसर कर देंगे। ओके, चलो राइट आंसर कर देंगे आप। सामान्य रूप से प्रगतिवादी काव्य की समय सीमा क्या मानी जाती है?
तो सामान्य रूप से प्रगतिवादी, सामान्य रूप से प्रगतिवादी काल की समय सीमा क्या मानी जाती है? बताओ भाई साहब। सामान्य रूप से प्रगतिवादी युग की काव्य की समय सीमा क्या मानी जाती है? तो फटाफट इसका आंसर दीजिए। 1930 से 1946 तक 1936 से 43 तक 1932 से 47 तक, या फिर 1940 से 1950 तक। तो देखो जो छायावाद था, आपका छायावाद, या फिर इसी को हम अगर शुक्ल युग कह दें तो भी बड़ी बात नहीं होगी। गद्य में शुक्ल युग था, वही काव्य में छायावाद था। ये जो छायावाद था, ये आपका 1918 से या फिर यूँ कहें 1920 से 20 से लेकर के 1938 तक चला 36 या 38, 36 38 ये भी माना जाता है। ये दोनों काल सही हैं, ये दोनों काल सही हैं। 18 से 36 और 20 से 38 माना जाता है। छायावाद के बाद तुरंत क्या चला था? प्रगतिवाद। अब जब प्रगतिवाद छायावाद के बाद चला था, ठीक है, तो अब जब प्रगतिवाद छायावाद के बाद चला तो प्रगतिवाद की समय सीमा क्या है भाई? 1938 से होगी। तो यहाँ पे 1936 से 1943 तक, क्योंकि 43 में 1943 से क्या चला था? प्रयोगवाद चल गया था, इसलिए राइट आंसर आपका 1936 से 1943। तो जिन बच्चों ने आंसर दिया है क्या सेकंड, बिल्कुल भाई बी आंसर वाले बच्चे एकदम झकास करेक्ट हो गए। दिल ठोक के, दिल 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 से शेयर करो और दिल से लाइक करो और दिल से पढ़ो, दिमाग भी साथ में लेके चलो, ठीक है। हाँ भैया, लाइफ इज गेम, जीवन खेल है। शेयर कर दिया लाइफ इज गेम, बहुत धन्यवाद। जीवन खेल है, बिल्कुल। माटी का पुतला बना माटी में मिल जाएगा, लेकिन अब आए हो तो कुछ तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो जीवन इतना लंबा होता है कैसे कटेगा। दस पांच वर्ष होते तो कुछ नहीं करते, लेकिन भाई साहब सौ सालों की बात होती है। आदमी जीता भले ही सत्तर में हो, लेकिन सौ सालों की बात होती है, तो सौ साल जीने के लिए कुछ करना तो पड़ेगा ना। तो करिए, ज्ञानार्जन करिए, धनार्जन करिए, और जब ज्ञानार्जन होगा तभी धनार्जन होगा। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो हम इसके और दो फैक्ट बताते हैं। पहला तो अगर कहां हुई थी पूछे तो लखनऊ में हुई थी। अच्छा, और फिर अध्यक्ष पूछे तो मुंशी प्रेमचंद। अगर अध्यक्ष पूछे तो मुंशी प्रेमचंद लगाइएगा भाई साहब। अध्यक्ष पूछे तो मुंशी प्रेमचंद लगाइएगा। कहां हुई थी? लखनऊ में हुई थी। इसका अंग्रेजी पूछे तो progressive writers association, PWA, progressive writers association, प्रगतिशील लेखक संघ, या फिर प्रलेस भी कह सकते हैं शॉर्टकट में। तो इसके अध्यक्ष थे, प्रथम जो अधिवेशन हुआ था इसका लखनऊ में हुआ था, प्रथम अध्यक्ष मुंशी प्रेमचंद जी थे। और अब आप समझिए कि प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना की बात की जा रही कि कब हुई थी, तो 1936।
उधर प्रगतिवाद प्रारंभ हुआ था कब से? 1936 से। तो जब प्रगतिवाद प्रारंभ हुआ तो प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना भी हो गई थी। क्लियर? बी आंसर इसका राइट कर लीजिए। बढ़ते हैं आगे अंतिम प्रश्न की ओर। यशोधरा के रचनाकार कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, सियाराम शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। जो जो यादव जी बी बिल्कुल राइट है। मोहित सिंह और प्रणव सिंह, सचिन रॉय, सचिन सोनी जी हैं, प्रिंसेस रिया हैं, मिश्रा शशांक हैं एंड मोहित सिंह है, जतिन कुमार हैं, वैशाली वैश्य हैं एंड uh, भाई देखिए मिश्रा शशांक जी, करिश्मा बिंद, मनोज कुमार एंड अब देखिए अनुज चौरसिया जी जुड़े हुए हैं, सूरज हैं, सूरज कुमार जी हैं, है ना। चलो भाई लाइफ और राजपाल साहनी जी हैं, सूर्या यादव हैं, अनुज चौरसिया, साक्षी मिश्रा। ठीक है, चलो भाई सबका सही है बिल्कुल। हम किस डिस्ट्रिक्ट से हैं? अरे हम तो यहाँ पे हैं, यहाँ पे हैं, कहाँ? सीतापुर के हैं। अभी हमारी सेंट्रल लिस्ट नहीं आई, लखनऊ की आई थी, आज आ जाएगी, आज से कल तक अपडेट हो जाएगी, है ना। चलो भाई, यशोधरा के रचनाकार कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं क्या? लगा दो भाई, लगा दो। नहीं भैया, ये कहां से आ जाएंगे? सियाराम शरण गुप्त है, नहीं है, ये तो इनके भाई हैं, जिनकी रचना है उनके भाई हैं सियाराम शरण गुप्त। तो मैथिली शरण गुप्त जो है झांसी में जन्मे थे, और ये मैथिली शरण गुप्त सियाराम शरण गुप्त दोनों भैया भैया थे और दोनों कभी कभी थे, हैं। तो याद रखना, मैथिली शरण गुप्त यशोधरा के रचनाकार हैं, यशोधरा के हैं, द्वापर के हैं, अनघ के हैं, है ना। तो अनघ मीन्स कोई पूछे तो बता देना पुण्य होता है, क्योंकि अघ मीन्स होता है पाप, तो अनघ मीन्स क्या होता है? पुण्य होता है। गद्यांश आया है अब आपका, दो गद्यांश आएंगे और एक गद्यांश आपको करना होगा। पूर्वजों ने चरित्र और धर्म, विज्ञान, साहित्य, कला और संस्कृति के क्षेत्र में जो कुछ भी पराक्रम किया है, उस सारे विस्तार को हम गौरव के साथ धारण करते हैं और उसके तेज को अपने भावी जीवन में साक्षात देखना चाहते हैं। यही राष्ट्र संवर्धन का स्वाभाविक प्रकार है। अब आप बताइए कि भैया ये कहां से लिया गया है? अब देखो, हमने तो देखो ट्रिक हम बता दिए हैं गद्यांश पहचानने की, वीडियो पड़ा हुआ है, आराम से देख लो, है ना, आराम से देख लो भाई, वीडियो तो हमने डाल दिया है, तो अब जब वीडियो डाल ही दिया है तो आराम से देख सकते हो। अब यहां आ गया क्या? साहित्य, विज्ञान, धर्म, कला, संस्कृति, और साथ में आ गया राष्ट्र संवर्धन। तो राष्ट्र राष्ट्र की चर्चा हो रही है तो राष्ट्र का स्वरूप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राष्ट्र का स्वरूप हो जाएगा। बेहतर। चलिए, अगर राष्ट्र के स्वरूप के लेखक भी तो पूछा है भाई साहब, तो इसमें लिखिए वासुदेव शरण अग्रवाल। और एक चीज ध्यान रखना, मैं बार बार कहता हूं, कि जितने भी लेखक आपकी पुस्तक में संकलित हैं, सबका जीवन परिचय पढ़ना है और सबका जीवन परिचय नहीं पढ़ना है, क्योंकि हमने सबके जीवन परिचय मोस्ट वाले बता दिए लेकिन सबके जीवन परिचय मत पढ़ो, लेकिन अब वैसे पढ़ लो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उनकी रचनाएँ ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि आपने देखा है जो भी मॉडल पेपर हमने उठाया है वहाँ पर दो चार छह रचनाएँ, दो चार छह क्वेश्चन आपके गद्य पद्य के लेखकों से ही बने हैं, क्योंकि वो आपका syllabus है और जो आपका syllabus है वहीं से तो पेपर बनना है भाई। अब कहता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए कि हमारे देश के पूर्वजों ने, ऐसे लिखना, वासुदेव शरण अग्रवाल जी कहते हैं कि हमारे देश के पूर्वजों ने चरित्र, धर्म, विज्ञान, कला, संस्कृति आदि क्षेत्र में जो भी पराक्रम किया है, यानी जो कुछ भी उन्नति की है, उस पर हमें गर्व है। उस पर हमें, हम गौरव के साथ धारण करते हैं, यानी उस पर हमें गर्व है और उसके दे तेज को अपने भावी जीवन में साक्षात देखना चाहते हैं और उसी तेज को धारण करके हम भविष्य में अपने जीवन में साक्षात स्वरूप में दर्शन करना चाहते हैं। ठीक है, हो गया। अब प्रश्न है, राष्ट्र संवर्धन का प्रकार स्पष्ट कीजिए। राष्ट्र संवर्धन का स्वाभाविक प्रकार यही है, क्या है? राष्ट्र संवर्धन का स्वाभाविक प्रकार यही है, क्या क्या है? जहाँ वर, अतीत वर्तमान के लिए भार रूप नहीं है और जहाँ भूत वर्तमान को जकड़ कर नहीं रखता है, यही क्या है? यही क्या है? राष्ट्र संवर्धन का स्पष्ट प्रकार है। और पूर्वजों ने किस क्षेत्र में पराक्रम किया है? तो आपका आंसर कहीं नहीं जाना, कुछ नहीं रटना है। पूर्वजों ने धर्म, विज्ञान, साहित्य, कला और संस्कृति के क्षेत्र में पराक्रम किया है। आंसर हो गया। चलो पांचवा प्रश्न देखते हैं। अतीत, अतीत, अच्छा चौथा है, अतीत वर्तमान के लिए भार रूप नहीं है, इसका आशय स्पष्ट कीजिए। अतीत वर्तमान के लिए भार रूप नहीं है, इसका आशय स्पष्ट कीजिए। अच्छा, इसमें कितने क्वेश्चन आ गए हैं? इसमें तो छह क्वेश्चन भैया आ गए हैं, है ना? अच्छा, तो इसको हटा दो, एक क्वेश्चन हटा दो यहाँ से, ये जो है हटा दो। अब पाँच क्वेश्चन आपके हो गए, ठीक है, ये पाँच हो गए, ये पाँच हो गए आपके। तो अब यहाँ क्या है, पूर्वजों ने किस क्षेत्र में काम किया हो गया। अब लेखक किस राष्ट्र का स्वागत करना चाहता है? लेखक किस राष्ट्र का स्वागत करना चाहता है? तो लेखक किस राष्ट्र का, जहाँ भूत वर्तमान को जकड़ नहीं रखना चाहता, वरन अपने वरदान से पुष्ट करके आगे बढ़ाना चाहता है। लेखक उस राष्ट्र का स्वागत करना चाहता है। तो ये तो आपका गद्यांश हुआ खल्लास। और बढ़ते हैं कहां, अगले गद्यांश की ओर। हमारा मकसद है कि आपको रटा देना एक एक चीज जो भी इंपॉर्टेंट है, और जो इंपॉर्टेंट है हम उसको मॉडल पेपर्स में लेकर के आते हैं। शेयर करना मत भूलना। नागेंद्र मिश्रा जी, जोजो यादव, सतन गेमर, सचिन सोनी, है ना। अभी क्लियर नहीं, क्या क्लियर नहीं भाई? देखो सेंटर लिस्ट आ गई है, तो ये तो आपको पता है कि सेंटर बन रहे हैं। अच्छा सेंटर क्यों बन रहे हैं इसका तो आइडिया आप लगा ही सकते हैं ना। सेंटर खिलवाड़ के लिए नहीं बन रहे हैं, उसमें क्रिकेट मैच नहीं होगा, उसमें परीक्षा होगी, इसलिए सेंटर बन रहे हैं। अब जब सेंटर बने हैं तो एग्जाम स्कीम भी आएगी, और जब एग्जाम स्कीम आएगी तो एग्जाम भी होना स्वाभाविक बात है ना। फ्री में तो कुछ मिलता नहीं आजकल, वैसे भी आधे से ज्यादा स्कूलों में प्री बोर्ड एग्जाम नहीं हुए हैं। चलो भाई, भारतीय संस्कृति के प्रति निष्ठा लेकर चलने वाले भी कुछ राजनीतिक दल हैं, किंतु वे भारतीय संस्कृति की समानता को उसकी गतिहीनता समझ बैठे हैं और इसलिए बीते युग की रूढ़ियों अथवा यथास्थिति का समर्थन करते हैं। संस्कृति के क्रांतिकारी तत्व की ओर उनकी दृष्टि नहीं जाती। वास्तव में जो समाज में प्रचलित अनेक कुरीतियां जैसे छुआछूत, जाति भेद, दहेज, मृत्यु भोज, नारी अवमानना आदि भारतीय संस्कृति और समाज के स्वास्थ्य की सूचक नहीं बल्कि रोग के लक्षण हैं। तो अब इतना जब हमने गद्यांश पढ़ा है तो आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि हम ये गद्यांश कहां से लिए हैं, है ना, समझ में आ गया होगा। चलो इसके लिए कमेंट कर दो भैया ये कहां से आया है। अब हमने आपको बताया था कि अगर बात भारतीय संस्कृति की हो जाए, अगर बात कुरीतियों की हो जाए, अगर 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 बात प्रगति की हो जाए, तो आपको समझ लेना है कि प्रगति के मानदंड, बिल्कुल मोहित सिंह आपका राइट आंसर है, प्रगति के मानदंड। और जो प्रगति के मानदंड के लेखक हैं वो हैं कौन है? प्रगति के मानदंड के लेखक कौन है? पंडित डीडीयू अर्थात दीनदयाल उपाध्याय। बिल्कुल स्वाति श्रीवास्तव, सिमरन पाल, बिल्कुल सही है आप सभी का आंसर। यादव मिथिल जी, ठीक है, चलो नित्यानंद उपाध्याय, साक्षी मिश्रा, ओके। चलिए अब इसके हम जल्दी से जल्दी प्रश्नों को पढ़ते हैं। तो गद्यांश के पाठ का नाम समझ गए, प्रगति के मानदंड, लेखक दीनदयाल उपाध्याय हैं। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, तो रेखांकित अंश क्या है भाई, व्याख्या कर दो।
रेखांकित अंश में क्या कहा जा रहा है? हमारे देश भारत में भारतीय संस्कृति के प्रति निष्ठा लेकर चलने वाले भी कुछ राजनीतिक दल हैं। तो लेखक कहता है कि हमारे देश भारत में जितने भी राजनीतिक दल हैं उनमें ज्यादातर राजनीतिक दल क्या हैं, भारतीय संस्कृति की समानता को उसकी गतिहीनता समझ बैठे हैं और पश्चिमी संस्कृति को अपनाए जा रहे हैं, उसी का अनुकरण करते हैं, जिससे क्या हो रहा है, भारतीय समस्याओं का निदान नहीं बल्कि क्या होगा और गड़बड़ाएँगी। लेकिन कुछ राजनीतिक दल ऐसे भी हैं जो भारतीय संस्कृति की निष्ठा को लेकर के चलते हैं, ठीक है, संस्कृति के क्रांतिकारी तत्व की उनकी ओर दृष्टि नहीं जाती। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिल्कुल उसको लेकर के साथ-साथ चलते हैं। अब आपको भारतीय संस्कृति के रोग के लक्षण क्या हैं वो बताओ, है ना। भारतीय समाज में प्रचलित कुरीतियाँ, जैसे भारतीय समाज में प्रचलित कुरीतियाँ, अनेक कुरीतियाँ जैसे छुआछूत, जातिभेद, दहेज, मृत्यु भोज, नारी अवमानना आदि भारतीय संस्कृति के रोग के लक्षण हैं। ठीक है, इतना लिख देना है आपको, उत्तर हो जाएगा। हमारी सांस्कृतिक चेतना के क्षीण होने का क्या कारण है, है ना? युगानुकूल परिवर्तन और परिवर्धन की कमी से बनी हुई रूढ़ियाँ क्या हैं? हमारी सांस्कृतिक चेतना के क्षीण होने का कारण अनेक आर्थिक और सामाजिक विधानों की हमें जाँच करें तो क्या पता चलेगा। तो हमको यहाँ पूछा क्या गया है, है तो यही उत्तर कि भारतीय संस्क-, हमारी सांस्कृतिक चेतना के क्षीण होने के क्या कारण हैं। तो आप क्या उत्तर देंगे? क्षीण होने के क्या कारण हैं? तो समाज में प्रचलित कुरीतियाँ, ठीक है, युगानुकूल परिवर्धन और परिवर्तन की कमी से बनी हुई रूढ़ियाँ, यही क्या है, हमारे चेतना के क्षीण होने का कारण है। समाज में प्रचलित कुरीतियों को लेखक ने क्या माना है? तो समाज में प्रचलित कुरीतियों को, रूढ़ियों को लेखक ने क्या माना है? तो लेखक ने स्वास्थ्य का सूचक न मान करके रोग का लक्षण माना है। ठीक है, स्वास्थ्य का सूचक न मान करके रोग का लक्षण माना है। अब देखिएगा, अब देखिए, अब क्या देखना है आपको? अब आ गया है पद्यांश, और जब पद्यांश आ गया है तो भैया थोड़ा सा सुन लीजिए आप।
हाँ बिल्कुल प्रिंसेस रिया, रूढ़ियों को, कुरीतियों को, भाई सही है। छुआ छे छा, हाँ बिल्कुल मोहित सिंह आपका भी राइट आंसर है। साहित्यिक हिंदी वाले और सामान्य दोनों पढ़ सकते हैं क्योंकि चैप्टर्स, हाँ ये है, ये वाला जो चैप्टर था वो साहित्यिक हिंदी वालों का था और बाकी ऊपर वाला जो था वो सामान्य लोगों के लिए भी था। ठीक है, शेयर नहीं किए हो, बहुत कम लोग जुड़े हैं, मजा नहीं आ रहा। तो बैठी खिन्नायक दिवस वे गेह में थी अकेली, आके आँसू दृग युगल में थे धरा को भिगोते, आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से, संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखिता हो, धीरे बोली सदुख उससे श्रीमती राधिकायों, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती, क्या तू भी है कलुषित हुई काल की क्रूरता से, क्या तू भी कलुषित हुई है काल की क्रूरता से। सत्यम पाल जी, अजय ठाकुर जी, बिल्कुल यार सत्यम पाल हम नाम काहे नहीं लेंगे। प्रिंसेस रिया बिल्कुल पवन दूतिका, जोजो यादव बिल्कुल पवन दूतिका से है भाई, बहुत अच्छा आंसर दिया आपने, ये पवन दूतिका से है। अब कह रहे हैं, देखो हमारा कोई भी पेपर एक घंटे से कम में सॉल्व नहीं होता क्योंकि मैं विधिवत सॉल्व कराता हूं, है ना। हाँ बिल्कुल सबसे अच्छा है और सबसे इंपॉर्टेंट है चैप्टर, है ना। पवन दूतिका सबसे अच्छा शिवम वर्मा जी और सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना। देखो हम आप लोगों से बात करते करते आपको पढ़ाते हैं। तो अब यहां देखो खिन्ना मीन्स होता है उदास। एक दिन राधा जी, देखो हम जल्दी से बता देंगे यहां पे क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत ही कायदे से बता चुके हैं। पवन दूतिका वायरल है हमारा वीडियो, है ना, पवन दूतिका वाला देखो, हाँ बहुत अच्छा चैप्टर है। एक दिन गेह मीन्स होता है घर में, अकेली बैठी थी, बोलो कौन? राधा जी। खिन्ना मीन्स उदास, उदास कौन? राधा जी। आँसू दृग युगल, दृग युगल मीन्स होता है दोनों नेत्र, युगल मीन्स होता है दोनों, दृग माने नेत्र, दोनों नेत्रों से धरती को भिगो रहे थे, अर्थात आँसू उनके नेत्रों से निरंतर बह रहे थे। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध, पुष्प सदगंध अर्थात फूलों की सुगंध को लेकर के, फूलों की सुगंध को लेकर के क्या आई थी?
क्या आई थी? फूलों की सुगंध को लेकर के प्रातः वाली सुंदर पवन इसी क्षण, इसी काल, इसी क्षण वातायनो अर्थात खिड़की से आ रही थी। वातायन यानी कि वायुग्रह, वायुग्रह माने खिड़की, आयन मीन्स होता है घर, तो हवा के घर क्या होते हैं? खिड़की। संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखिता हो। संताप मीन्स होता है क्या? कष्ट, दिल की टीस, पीड़ा। तो परेशानी को और विपुल माने अत्यधिक ज्यादा, बहुत ही ज्यादा बढ़ता देख करके दुखी होकर के श्रीमती राधिका जी जो हैं वो क्या है, श्रीमती राधिका जी जो हैं उन्होंने क्या हुआ कि धीरे से सा दुख, बड़े दुख के साथ श्रीमती राधिका उनसे इस यो मतलब इस प्रकार बोली। क्या बोली? प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती, क्या तू भी कलुषित हुई है काल की क्रूरता से। हे पवन, क्या तू भी समय की मारी हुई है? क्या तू भी समय की क्रूरता से कलुषित हो गई है? हैं? क्या तू भी समय की क्रूरता से कलुषित हो गई है? और कलुषित का अर्थ जानते हैं आप क्या होता है? कलुषित मतलब मुरझा जाना। क्या तू भी समय की क्रूरता से मुरझा गई है? अर्थात समय ने क्या तुझ पर भी अपना डेरा डाल दिया है? समय से प्रभावित हो गई है, है ना? कलुषित होना, प्रभावित होना, काला कालिमा पुत जाना, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही बात है। तो अब उपर्युक्त गद्यांश का शीर्षक कवि का नाम हो ही चुका अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध पवन दूतिका। और ये कहां से लिया गया? हिंदी का प्रथम खड़ी बोली का महाकाव्य। क्या? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा? हम्म, प्रिय प्रवास, वहां से लिया गया। तो पवन दूतिका से लिया गया है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, घर में अकेली राधिका थी। तो पद्यांश का शीर्षक नाम हो गया, रेखांकित अंश की व्याख्या बता दी। घर में दुखी होकर एक दिन अकेला कौन बैठा था? तो भैया राधा बैठी थी, बैठी खिन्ना दुखी होकर के। फूलों की सुगंध से युक्त होकर राधा के घर में किसने प्रवेश किया? वायु यानी कि पवन लिखना, पवन ने प्रवेश किया। अच्छा, फूलों की, और फिर राधा ने प्रातःकालीन वायु से दुखित होकर क्या कहा? क्या तू भी काल की क्रूरता से, समय की क्रूरता से कलुषित हुई है? उन्होंने क्या कहा कि भाई क्या तू भी, तू मुझे इतना क्यों सता रही है? क्या तू भी मेरे भाग्य की कठोरता से प्रभावित होकर के दूषित हो गई है या काल की क्रूरता से कलुषित हो गई है? एक झटका सा लगा सहर्ष। अब दूसरा देखिएगा, अगर वो नहीं आता है तो यहाँ पे अथवा लगा है, अथवा ये कर लीजिएगा। एक झटका सा लगा सहर्ष निरखने लगे लुटे से कौन गा रहा ये सुंदर संगीत, कुतूहल रह न सका फिर मौन, और देखा वह सुंदर दृश्य। बहुत आनंदित, सब बिल्कुल श्रृंगार से सराबोर, है ना भाई, बिल्कुल वैसे ही है। तुम जब भी आईना देखो नयन की कोठरी झांको, ये मेरी चार पंक्तियाँ। तुम जब भी आईना देखो नयन की कोठरी झांको, क्या मैं अब भी बसा हूँ प्रेम मेरा कैसा है आंको, क्या मैं अब भी बसा हूँ प्रेम मेरा कैसा है आंको, नहीं विश्वास हो तो मेरी सांसों की धमक सुन लो। और अगली पंक्ति देखिएगा कि नहीं विश्वास हो तो मेरी सांसों की धमक सुन लो, मैं झांकूं तेरे नैनों में, मेरे नैनों में तुम झांको, मैं झांकूं तेरे नैनों में, मेरे नैनों में तुम झांको। एक झटका सा लगा सहर्ष, और देखा वह सुंदर दृश्य, नयन का इंद्रजाल अभिराम, कुसुम वैभव में लता समान, चंद्रिका से लिपटा घन श्याम। Very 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 most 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 important important important, आएगा आएगा आएगा, बस इतना समझ लो। इतना अच्छा ये पद्यांश है कि आप समझ लो, कहीं ना कहीं किसी ना किसी सेट में रखा हुआ मिलेगा। पवन, आप समझ रहे हैं, ये श्रद्धा मनु से लिया गया। कहां से? श्रद्धा मनु। और श्रद्धा मनु से लिया गया जयशंकर प्रसाद इसके कौन है? जयशंकर प्रसाद इसके कौन है? जयशंकर प्रसाद इसके क्या है? लेखक हैं। तो आप समझ चुके हैं, बिल्कुल समझ चुके हैं। अब यहां पर मैं पूरा का पूरा अर्थ बता रहा हूं और ढंग से बिल्कुल फीड कर लीजिए अपने दिमाग में। जैसे ही श्रद्धा उनके सम्मुख आती है और बोलती है, कौन हो तुम, कौन तुम संसृत जलनिधि तीर, तरंगों से फेंकी मणि एक, कर रहे निर्जन में चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। जैसे ही उसने कहा कि कौन हो तुम, तो एक सहर्ष माने थोड़ा सा हल्का सा हर्ष के साथ, प्रसन्नता के साथ मनु को झटका लगा, मनु को झटका लगा। अरे अब, अब सहर्ष के साथ क्यों लगा? क्योंकि जल प्रलय थी, सृष्टि नष्ट हो गई थी, मात्र मनु बचे थे, तो उनको थोड़ी सी प्रसन्नता हुई, अरे कोई जीवित है, क्या बात है, कोई जीवित है, अभी कोई विशेष बचा हुआ है जीवित। तो एक झटका सा लगा सहर्ष, बहुत ही हल्की प्रसन्नता के साथ उनको एक थोड़ा सा झटका लगा और निरखने मीन्स होता देखने लगे, लुटे हुए से देखने लगे। अरे कौन कौन गा रहा है ये सुंदर संगीत, कौन गा रहा है? कुतूहल रह न सका फिर मौन। लेकिन कुतूहल अर्थात जानने की जिज्ञासा उनकी मौन न रह सकी। और फिर क्या, और आँखें जब खोल के क्या हुआ, और देखा वह सुंदर दृश्य, और आँखें खोल कर देखा, क्या देखा, एक सुंदर सा दृश्य, एक सुंदर सी प्रतिमूर्ति देवी की प्रतिमा के भांति खड़ी हुई थी। नयन का इंद्रजाल अभिराम, अभिराम मीन्स होता है सुंदर, कभी कोई मीनिंग पूछता है तो अभिराम मीन्स होता है सुंदर। तो नयनों को इंद्रजाल अर्थात नयनों को सम्मोहित करने वाली, नयनों पर टोना कर देने वाली ऐसी सुंदर प्रतिमूर्ति खड़ी थी वहाँ। और वो ऐसी प्रतीत हो रही थी जैसे कुसुम वैभव में लता समान, जैसे कुसुम के ऐश्वर्य में, पुष्पों के ऐश्वर्य में लता समान, लताओं के समान, जैसे पुष्पों से लदी हुई लता के समान थी वो, जैसे चंद्रिका में लिपटा घनश्याम, जैसे चंद्रिका अर्थात चांदनी में घनश्याम अर्थात बादल का कोई सफेद टुकड़ा चांदनी में चमक रहा था, ऐसी आभा थी उसकी, उज्जवल आभा एकदम थी। चंद्रिका में लिपटा घनश्याम मीन्स होता है बादल, वो ऐसी प्रतीत हो रही थी, श्रद्धा इतनी सुंदर थी कि चंद्रिका में जैसे कोई बादल का टुकड़ा लिपटा हुआ हो और चमक रहा हो, ऐसी उसकी त्वचा थी गोरी गोरी, एकदम अमेरिकन लेडीज जैसी, है ना, हाँ, अर्जेंटीना में लेडीज जैसी। हाँ, तो कुसुम वैभव में अब कुसुम अर्थात पुष्पों के ऐश्वर्य में पुष्पों से लदी हुई लता के समान सुंदर लग रही थी वो। समझो, अब समझो, प्रेम तो होना ही था, प्यार तो होना ही था श्रद्धा से मनु को। अब देखो, अब इतना सुंदर खड़ी थी तो प्रेम तो होना ही था। मनु किसे लुटे से निरखने लगे थे, तो श्रद्धा को निरखने लगे थे। कुतूहल क्यों मौन नहीं रह सका, कुतूहल क्यों मौन नहीं रह सका? कुतूहल मतलब होता है जानने की जिज्ञासा, तो कुतूहल क्यों मौन नहीं रह सका? मनु श्रद्धा की मोहक छवि और मधुर वाणी से इतने प्रभावित हो गए थे कि उनको सब कुछ उसके जानने के बारे में उनका कुतूहल मौन नहीं रह सका और उन्होंने पूछने को, मैं पूछने को आतुर हो गए। चंद्रिका में लिपटा घनश्याम से आशय क्या है? चंद्रिका में लिपटा घनश्याम से आशय है कि श्रद्धा के रूप सौंदर्य को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे चंद्रमा की शीतल चांदनी में लिपटा हुआ कोई बादल का टुकड़ा। मजा आया? मजा आया हो तो लाइक ठोक दो, शेयर कर दो यार, और सब्सक्राइब कर लेना जो लोग नहीं किए हो। नहीं करोगे तो पछताओगे, है ना, पछताओ कागे। इतनी अच्छी अच्छी अपडेट्स देते रहते हैं मैं, तब भी क्या मजा है।
तो अब देखो भैया, साहित्यिक परिचय कैसे लिखा जाता है वो हम बता चुके हैं। और आचार्य हजारी प्रसाद, वासुदेव शरण अग्रवाल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय। अब हमसे मत ये कहना कि सर इंपॉर्टेंट बता दीजिए, अरे हम बता चुके हैं ऑलरेडी। आपकी ऐसी कौन सी समस्या नहीं जो मैं सॉल्व नहीं कर सका हूं, सारी की सारी समस्याएँ सॉल्व कर चुका हूं मैं भाई। वीडियो देखिए आप, प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं। अच्छा, मैथिली शरण गुप्त, पंत और दिनकर, समझो ये इतने इंपॉर्टेंट हैं कि छायावाद का एक व्यक्ति आपको जरूर मिलेगा, क्योंकि छायावाद के बिना हिंदी साहित्य अधूरा है और हिंदी साहित्य में बहुत बड़ा योगदान छायावाद का रहा है। इसको जवानी देने वाला छायावाद है हिंदी साहित्य को। कर्मनाशा की हार और बहादुर कहानी, चूंकि कर्मनाशा की हार साहित्यिक हिंदी में है और बहादुर दोनों में है, तो कर्मनाशा की हार वो आप जानते हैं भैरव पांडे वाली कहानी। हाँ लिखिएगा, क्या करना, कथा वस्तु लिखना, कहानी लिखना है। इसमें कुलदीप होता है और भैरव पांडे होते हैं, तो कर्मनाशा नदी जो है उसका पानी बढ़ रहा होता है, तो ये सब आपको कहानी में सुना चुका हूं, उसी के आधार पे आपको लिखना है। पंचलाइट या बहादुर कहानी, पंचलाइट तो आप जानते हैं, सलम सलम वाला सलीमा का गाना गाता है मुनरी को देख करके गोधन, तो वो गोधन वाली है। और बहादुर तो आप जानते हैं वो कौन सा था, वो लड़का नेपाली लड़का था, गोल टोपी लगाता था, मुस्कुराता रहता था, कंचे गोलियां अपने जेब में रखता था, है ना। तो वो लेखक के यहाँ काम करता था, बर्तन मांजता था, साफ सफाई करता था, सारे काम करता था। अब खंडकाव्य के आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न देना है आपको, तो मुक्ति यज्ञ सत्य की जीत, सो आप अपने जिले के मुताबिक अपना चुन लेना और उसको देख लेना, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में टिक कर लेना, ये इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। PDF हमने दे दी है डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। चलिए, क्योंकि लेकिन डाउनलोड PDF कब होती है, वीडियो एंड में, जब मैं वीडियो खत्म करता हूं। हाँ भैया, हमारा नाम अरुणेश है। हाँ मिश्रा शशांक जी, हमारा नाम अरुणेश है, आपका नाम नहीं अरुणेश है। चलो भाई देखो, खंड खा देखो, अब आया है मजा। अब ये संस्कृत है, संस्कृत दो गद्यांश दो पद्यांश आएंगे, एक गद्यांश और एक पद्यांश करना होगा, सात सात अंक का होगा और दो का संदर्भ होगा, पांच का आपका अनुवाद होगा। यदा अयम षोडश वर्ष देशीया, यदा माने जब, अयम माने यह, षोडश वर्ष देशीय अर्थात सोलह वर्ष के थे, आसीत मीन्स थे, तदा अस्य तब इनकी कनीयसी भगिनी छुटकैया बहन विसूचिकया, विसूचिकया माने हैजे से, विसूचिकया माने हैजे से पंचत्वम पंचतत्व में लीन हो गई अर्थात मर गई। क्या हुआ, जब ये सोलह वर्ष के थे तो इनकी बहन काहे से मर गई, हैजे से मर गई। अब वर्ष त्रया अनंतरम अस्य पितृव्यो, तीन वर्ष तीन वर्ष के पश्चात, वर्ष त्रया तीन वर्ष के अनंतरम अस्य, पश्चात अस्य मीन्स इनके पितृभ्यो अपि चाचा भी दिवंगतः, दिवम धन गतः अर्थात स्वर्गवासी हो गए। द्वयोः अनयोः मृत्युम दृष्ट्वा, इन दोनों की मृत्यु देखकर आसीत अस्य मनसी, आसीत अस्य मनस्य, और था इनके मन में। कथम अहम, कैसे मैं, कथम वा अयम लोकम, और कैसे यह लोक। मृत्यु भयात मुक्तः, मृत्यु के भय से मुक्त स्यात होगा इति चिंतयतः, ऐसा चिंतन करते हुए एव माने ही अस्य माने इनके हृदय मीन्स हृदय में सहसैव अचानक वैराग्य प्रदीपः प्रज्वलितः, वैराग्य का प्रदीप प्रज्वलित हो गया। एकस्मिन् दिवसे एक दिन अस्तंगते भगवती भास्वती मूल शंकरः, एक दिन अस्तंगते अर्थात अस्त होते ही भगवती भास्वती भगवान सूर्य के मूल शंकरा ग्रहम अत्यजत, मूल शंकर ने ग्रह त्याग, त्याग कर दिया, ग्रह त्याग कर दिया, है ना। तो अब ये कहां से लिया गया है? महर्षि दयानंद से लिया गया है। हो गया। अब देखो दूसरा है, यथैव उपकरणवताम जीवनम तथैव ते जीवनम स्यात्। जब याज्ञवल्क्य की पत्नी मैत्री ने याज्ञवल्क्य से पूछा क्या इस संसार का सारा धन मुझे मिल जाए तो क्या मैं अमर हो जाऊंगी, तो याज्ञवल्क्य ने कहा नहीं प्रिय, ए प्रिय, यथैव जैसा उपकरणवताम धनी लोगों का, उपकरणवताम अर्थात साधन संपन्न लोगों का जीवनम जीवन होगा, होता है, तथैव वैसा ही ते जीवनम स्यात् तुम्हारा भी हो जाएगा। अमृतत्वस्य और अमरता की तो ना आशास्ति, आशा नहीं है, वित्तेन माने धन से, धन से अमरत्व की आशा नहीं है। सा मैत्रेयी उवाच, तो वो मैत्रेयी बोली, अब मैत्रेयी का बोली, येन अहम ना अमृता स्याम, अरे जिससे मैं अमर नहीं होऊंगी, ये न माने जिससे, अहम माने मैं, ना माने नहीं, अमृता माने अमर, श्याम माने होऊंगी, अरे जिससे मैं अमर नहीं होऊंगी, किम अहम क्या मैं तेन कुर्याम उसका करूंगी, यद एव भगवन, यदेव भगवन, यदेव भगवन, जो कुछ भी भगवन, भगवान जो, यदेव माने जो कुछ, भगवान है भगवन, केवलम अमृतत्व साधनम जानाति, केवल अमरत्व, अमरता की प्राप्ति का साधन जानते हो, अमरतत्व साधनाम अर्थात अमरता की प्राप्ति का साधन जानते हो, तदेव वही मैं मुझसे ब्रूहि माने कहो। याज्ञवल्क्य वाच, याज्ञवल्क्य बोले, प्रिया हे प्रिया, ये समझिए, ये लाइन बहुत बच्चे भूल जाते हैं। प्रिया नह सती त्वम। प्रिया नह माने हमारी, नह माने हमारी, सती यहाँ नह माने हमारी है, ठीक है, यह ना माने ना नहीं है। प्रिया नह माने हमारी, सती माने सती, प्रिय तुम माने तुम, प्रियम माने प्रिय हो, प्रिय भाषसे और प्रिय कह रही हो, मेरी प्रिया रही हो तुम, तू पहले मेरी प्रिया रही है, प्रिय बोल रही है, यही आओ उपविश बैठो, व्याख्यास्यामि व्याख्या करूँगा, ते तुमसे अमृतत्व साधनम, अमृतत्व की साधन में, अमृतत्व के साधन की अर्थात अमरता के साधन की व्याख्या करूँगा। तो याज्ञवल्क्य ये आपसे कहां लिया गया? ये आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ से लिया गया है, हो गया। अब देखो मस्त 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 है ना, मस्त आया है श्लोक। अगर आपको ये श्लोक नहीं आता है तो मैं इसका अर्थ बताता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, most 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 very most. मैंने कहा सुभाषित रत्नानि रट के जाना, सौ परसेंट गारंटी लेता हूं, यहीं से यहीं से यहीं से यहीं से एक क्वेश्चन बनेगा, इसलिए सुभाषित रत्नानि जरूर रटना है। व्यति सजति विकसति पदार्थानन्तरः को अपि हेतुः न खलु बहि उपाधीन प्रीतयः संश्रयन्ते। विकसति हि पतंगस्य उदये पुंडरीकं द्रवति च हिमरश्म उद्गते चंद्रकांतः। कहने का मतलब ये है, यहाँ विकसत फालतू में लग गया है, कहने का मतलब ये है कि व्यतिसजति, हैं? व्यतिसजति, और व्यतिसजति का अर्थ क्या है? मिलाता है। व्यतिसजति मीन्स मिलाता है, पदार्थान मीन्स पदार्थों को, अंतरः माने आंतरिक, को अपि माने कोई, हेतु माने कारण। पदार्थों को कोई आंतरिक कारण ही मिलाता है। ना माने नहीं, ना माने नहीं, खलु माने निश्चय ही, बहिर् उपाधीन बाह्य उपाधियों पर प्रीतयः संश्रयन्ते, प्रेम बाह्य उपाधियों पर आश्रित नहीं होता। प्रेम बाह्य उपाधियों पर आश्रित नहीं होता। व्यति सजति पदार्थानंतरः को अपि हेतु, कोई अंदर की बात है, कोई अंदर का कारण है जो व्यति सजति मीन्स मीन्स मिक्स करता है, मिलाता है, योग कराता है, जोड़ता है।
पदार्थान पदार्थों को अंतरः को अपि हेतु कोई आंतरिक कारण न खलु बहिर्उपाधीन, बाहरी उपाधियों पर न खलु न निश्चय ही नहीं। प्रीतया प्रीतियाँ अर्थात प्रेम, प्रीतियाँ यानी प्रेम संश्रयन्ते आश्रित होता है। प्रेम बाहरी कारणों पर, प्रीति बाह्य कारणों पर स्थापित नहीं होती। प्रेम निश्चय ही बाह्य कारणों पर आश्रित नहीं होता। विकसति ही मीन्स क्योंकि, विकसति मीन्स खिलता है, पतंगस्य माने सूर्य के, उदय माने उदित होने पर पुंडरीकम माने कमल, क्योंकि कमल सूर्य के उदित होने पर ही खिलता है। और द्रवति मीन्स पिघलती है, हिमरश्मि माने चंद्रमा, उदगते। चंद्रमा के उदित होने पर चंद्रकांता, चंद्रकांत मणि पिघलती है। इसलिए कोई अंदर का कारण है जो पदार्थों को आपस में मिलाता है। समझ में आया? क्योंकि जो मोहब्बत है वो बाह्य कारणों पर आश्रित नहीं होती। जिसकी मोहब्बत सच्ची होती है वो हृदय से होती है, उसका कारण आंतरिक होता है। वो बाहरी का क्रीम पाउडर देख के मोहब्बत नहीं होती है, गोरी चमड़ी देख के मोहब्बत नहीं होती है, वो कोई आंतरिक कारण ही होता है जो प्रेम होता है। माता का प्रेम अपने पुत्र के प्रति, पुत्र का प्रेम अपनी माता के प्रति, मां बाप का प्रेम अपनी संतान के प्रति, भाई का प्रेम अपने भाई के प्रति, यही होते हैं वो आंतरिक कारण जो मिलाते हैं। क्योंकि प्रेम बाहरी या बाहरी उपाधियों पर, बाह्य कारणों पर आश्रित नहीं होता है। क्योंकि अगर बाह्य कारणों पर प्रेम आश्रित होता तो रात में भी कमल खिलता, चंद्रकांत मणि हर समय पिघलती रहती, लेकिन नहीं, प्रेम तो आंतरिक कारण है, ये अंदर की बात है, इंटरनल चीज है ये। क्योंकि कमल तभी खिलता है जब सूर्य उदित होता है, चंद्रकांत मणि तभी पिघलती है जब चंद्रमा उदित होता है। ये मोहब्बत आंतरिक कारण है, प्रेम आंतरिक कारण है, प्यार आंतरिक कारण है, प्रीति आंतरिक कारण है। समझ में आया? तो इस वास्ते रत्नानि से लिया गया है भाई साहब, अब तो समझ गए होंगे आप, हैं, अब तो इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, अंदर तक पहुँच गया, आंतरिक कारण है, आप नहीं समझ पा रहे हैं। सृजति यदि समन्तात, अब ये समझिएगा, अब जब, जब श्री कृष्ण कहां होते हैं, दुर्योधन की सभा में होता है। जब दुर्योधन की सभा में, सॉरी, श्री कृष्ण होते हैं तो दुर्योधन सुयोधन इनसे कहता है, क्या कहता है कि सृजसी, सृजन कर लो, उत्पन्न कर लो, बना लो। सृजसी मीन्स उत्पन्न कर लो, सृष्टि कर लो, बना लो, सृजन कर लो। यदि तुम समन्तात मीन्स चारों ओर से देव माया स्वमाया, तुम चाहे स्वयं वायु देवता, यानी कि तुम चाहे चारों ओर से देव माया ही अपनी देव माया, स्वमाया अपनी माया और देव माया ही सृजित कर लो। प्रहरसि यदि वा त्वम दुर्निवारैः सुरैः अस्त्रैः, चाहे तुम यदि वा अथवा अथवा या चाहे चाहे तुम प्रहर से प्रहार कर लो, तुम तुम दुर्निवारई सुरा अस्त्रई, चाहे तुम देवताओं के दुर्निवार अस्त्रों से प्रहार कर लो। है माने घोड़ा, गज माने हाथी, वृषभ माने बैल। तो घोड़ा, हाथी और बैल के पातनात मार देने से, घोड़ा, हाथी और बैलों के मारने से जात दर्पो उत्पन्न घमंड वाले श्री कृष्ण। अरे तुमने हाँ घोड़े को मार दिया, बैल को मार दिया, हाथी को मार दिया, अब तुम मुझे मारने आए हो। तो घोड़ा, हाथी, बैल को मारने से पातनाथ माने मारने से जात दर्पो उत्पन्न घमंड वाले श्री कृष्ण नरपति गण मध्य राजाओं के बीच में, नरपति मीन्स राजा, गण माने समूह, राजाओं के समूह के मध्य में बध्य से बाँध लूँगा तुम तुम बद्ध से माने बांधे जाओगे, तुम माने तुम, मया माने मेरे द्वारा, अद्य मीन्स आज, आज तुम मेरे द्वारा बांधे जाओगे। तो श्री कृष्ण कहते हैं तू मुझे बांधने आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, हाँ हाँ दुर्योधन बाँध मुझे, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बाँध मुझे। यह देख गगन मुझमें लय है, यह देख पवन मुझमें लय है, मुझमें लय है संसार सकल, मुझमें लय है झंकार सकल, अमृत तो झूलता है मुझमें, श्रृंगार फूलता है मुझमें, उदयाचल मेरा दीप्त भाल। ऐसे करके उसको तमाम सुनाते हैं। आप उर्वशी को पढ़िए, उसमें रश्मिरथी पढ़िएगा, मजा आएगा, उसमें है सब। यही आपका जो रश्मिरथी है उसी की कहानी आपकी यहाँ पे दूत वाक्य में है, बस सेम है। अब यहाँ पे आपको प्रश्नोत्तरों में दो के उत्तर देने होंगे और जैसे ही आप दो के उत्तर दे लेते हैं आप एलिजिबल हो जाते हैं चार अंकों के लिए, ठीक है। तो यहाँ भाषा तो प्राचीनतमा श्रेष्ठा च भाषा का अस्ति, तो यहाँ पे आप लिख देना संस्कृत भाषा। बहुत कठिन क्वेश्चन नहीं है, संस्कृत भाषा लिख देना, ठीक है। देखते हैं भाई हमारे साथ जुड़े हुए लोग क्या कर रहे हैं आपस में, आपस में वार्ता न करूं, मत करना भाई। हाँ निखिल जी कैसे हैं आप? प्रिंसेस रिया, सत्यम पाल, साक्षी मिश्रा, प्रिंस सरोज। चलो भाई अच्छे से समझाया, बिल्कुल समझ में आया। जो लोग समझेंगे तो उनको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, और जो कमेंट में गालियाँ देने आएँगे तो उनको कुछ और समझ में नहीं आएगा, है ना। यशवीर शर्मा जी कैसे हैं आप? चलो ठीक है, अब ये लाइव क्लास है तो मैं सबके नाम पढ़ रहा हूं, ये बाद में वीडियो जो चलेगा थोड़ी नाम पढ़ पाऊँगा, है ना। तो जो जो यादव जी, अच्छा एक बार बताएँ, ये समझ में आ रहा है बिल्कुल क्लियर? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। और देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पेपर जरूर ये डाउनलोड कर लेना। करने दो नाटक जिसको करना है, <clears throat> ठीक है, मस्त बिल्कुल। खंडकाव्य बेटा पढ़ा चुके हैं ऋषित चौरसिया जी, खंडकाव्य पढ़ा चुके हैं, पूरे पढ़ा चुके हैं, जो भी आपके जिस जिले में है पढ़ लीजिए। वो प्लेलिस्ट बनी हुई है, है ना। हाँ लवकुश, लवकुश जी, लवकुश पुरैनी जी कैसे हैं भाई? चलो हाँ आगे बढ़ते हैं। अब आता है वाल्मीकि किम ग्रंथम रचितवान, तो रामायण आप जानते हैं, रामायण ग्रंथ को रामचरित मानस मत लिख देना। ईदृशो राजा मह्यम नरोचते इति कस्य उक्ति, काकस्य उक्ति। किसकी उक्ति थी? काकस्य उक्ति। दयानंद पितु किम नाम? श्री कर्षण तिवारी। श्री कर्षण तिवारी। कृष्ण तिवारी किसका नाम था? दयानंद के पिता का नाम था। अब आता है हास्य रस। अब आता है हास्य रस। और तुम लोग हमारा उदाहरण सुनने के लिए बड़ा बड़ा लालायित रहते हो, है ना? हाँ। तो मैं अपना उदाहरण सुना दूँगा। काहे परेशान हो भाई? बिल्कुल सुनाएँगे, परेशान होने की कोई बात नहीं है भाई। देखिए, हास्य रस में क्या होता है? इसका स्थायी भाव हास होता है है ना? इसका स्थायी भाव क्या होता है? हास होता है। स्थायी भाव हास होता है तो आप क्या लिखेंगे? जब हास नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव आदि के द्वारा पुष्ट होता है, तब हास्य रस की निष्पत्ति होती है। तो इसका एक उदाहरण सुनिएगा कि अर्धनग्न नारियों के टीवी चित्र देख देख काले बाल करके समर गए दादाजी। दादाजी पे सुनाएँ कि अर्धनग्न नारियों के टीवी चित्र देख देख काले बाल करके संवर गए दादाजी। और तीन चार तरुणी जिधर दिख जाती भाई, फ़ैशन दिखाने को उधर गए दादाजी। होली का था मौसम गुलाल रंग डालने को, एक नव यौवना के घर गए दादाजी। होली का था मौसम गुलाल रंग डालने को, एक नव यौवना के घर गए दादाजी। और फैंसी सैंडलों से मार इतनी पड़ी कि भाई, तब ही से अपने सुधर गए दादाजी। बजाओ ताली, हैं? हाँ। चलो ठीक है। हाँ जब मैं था तब हरि नहीं, शांत रस का बिल्कुल सही है कि जब मैं था तब हरि नहीं और अब हरि है मैं नहीं। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं। और सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा। हाँ तो अब देखो, ये मत लिखना जो हमने सुनाया है दादाजी वाला। हाँ ठीक है साक्षी मिश्रा, ये तो हो जाएगा कि मातही पितही उरिन भयनी के, गुरु ऋण रहा सोच बस जी के। शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद होता है। जब शांत रस का स्थायी भाव विभाव शांत रस नामक, शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद नामक स्थायी भाव विभाव अनुभाव व्यभिचारी भाव आदि के द्वारा पुष्ट होता है, तो शांत रस की निष्पत्ति होती है। हास्य में आपको हास्य साहित्यिक उदाहरण ही हमेशा लिखना है। इधर उधर के उदाहरण लिखोगे अगर अंक कट जाएँगे तो भैया मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है। मैं इधर उधर के आपको हंसने के लिए, मनोरंजन के लिए सुना देता हूं, लेकिन लिखना हमेशा साहित्यिक उदाहरण है। साहित्यिक उदाहरण कौन सा है? अच्छा, कहा बंदरिया ने बंदर से चलो नहाने गंगा और बच्चों को छोड़ेंगे घर में, हैं? और क्या लिखे हो?
और हिने दो हुड़दंगा, अच्छा होने दो हुड़दंगा, मेरा भी एक उदाहरण है। अच्छा हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है। शालिनी शुक्ला जी सही है, चलिए ठीक है, लेकिन ये जो है हाँ लिख सकते हैं, लेकिन साहित्यिक लिखो ज्यादातर बेहतर रहेगा, है ना। मनीष चौधरी जी यूपी से हैं, दीपक यादव एग्जाम्पल तो दीजिए, मैंने हास्य रस का दे दिया कि शीश पर गंगा हसे भुजनी भुजंगा हसे हास ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में, ये शंकर जी वाला लिख देना। अब रूपक अलंकार और संदेह अलंकार, संदेह सुनिए, संदेह अलंकार क्या है? सारी बीच नारी वाला अगर आप लिखेंगे तो संदेह अलंकार है, ठीक है, संदेह अलंकार है नारी बीच सारी वाला, जिसमें शंका का समाधान होता ही नहीं है, संदेह बना ही रहता है, वो संदेह है, और जिसमें भ्रम हो जाता है वो भ्रांतिमान होता है। रूपक अलंकार आप जानते हैं, जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप होता है वहां पर क्या रूपक अलंकार होता है, ठीक है। तो अलंकार आपके ये हो गए, मैंने सारी चीजें अलंकार रसछंद अलंकार करवा दिए हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो कर लीजिएगा। बाकी एक उदाहरण हास्य रस का है कि बिंधे के बासी उदासी तपोव्रत धारी महाबिनु नारी दुखारे, और गोतमती तरी तुलसी सो कथा सुनि भे मुनि वृंद सुखारे, होई है शिला सब चंद्रमुखी पर से पद मंजुल कंज तिहारे, और किनी भली रघुनायक जी करुणा करी काननु को पग उधारे। ये भी लिख सकते हैं आप हास्य रस में, आ, हाँ हास्य रस में लिख सकते हैं। अब चौपाई और दोहा छंद का देखिए लक्षण उदाहरण। चौपाई दोहा इतना सिंपल है कि बताना नहीं। चौपाई में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, चार चरण होते हैं, अंत में दो गुरु होते हैं। और चौपाई का उदाहरण क्या लिखेंगे कि बिनु पग चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी वक्ता बड़ जोगी, बिन वाणी वक्ता बड़ जोगी, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी वक्ता बड़ जोगी। तो ये पूरी चार पंक्तियां ही हमेशा लिखना आपको चौपाई छंद में, दो पंक्तियां मत लिखना, चार लिखना। दोहा में हम जानते हैं चार चरण होते हैं, और दूसरे और चौथे चरण में पहले और चौ, पहले और तीसरे चरण में कितनी तेरह तेरह मात्राएं, दूसरे चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, ठीक है। तो चलो ये हो गया, लिख देना। दोहा तो जानते हो यार, दोहा में क्या बताएं हम, दोहा इतना सरल है कि दोहा नहीं जानते हो, हैं? दोहा तो बहुत लंबा चीज थोड़ी है, तो दोहा लिख देंगे आप, कोई दिक्कत नहीं है।
चलो तो अब हम बात कर लेते हैं, किसकी बात करते हैं, आगे हम निबंध की बात करते हैं। निबंध हमने सात बताए हैं, सात में से दो आपको एक लिखना है, वो आपको आ जाएँगे, मैंने वो आराम से दे दिए हैं। हाँ जय हनुमान ज्ञान सागर लिख दीजिएगा। तो हमने आराम से आपको वीडियो दे दिया है कौन सा राइट होता है, ठीक है, कौन कौन से आपको याद करने हैं। तो कोरोना वायरस है, सिंपल सा है, आ सकता है और नहीं भी आ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है। और पर्यावरण प्रदूषण तो भैया ये तो मोस्ट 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 है, जितना मोस्ट कहें उतना कम है। प्रिय साहित्यकार है, भारत में भ्रष्टाचार है, बेरोजगारी है, ये चार टॉपिक तो ट्रेंडिंग है, ट्रेंडिंग में कोरोना भी है, तो चलेगा। अब चलिए आपको व्याकरण के आपको आंसर देने हैं। आ गई व्याकरण। नायिका का संधि विच्छेद क्या होगा मेरे भाई साहब? नायिका का संधि विच्छेद, नायिका का संधि विच्छेद क्या होगा? नायका, नायिका, नयिका, नयिक, बोलो भैया। तो ये संधि हम बता दें, इसमें अयादि संधि लगी है, अयादि इचो अयवायावह सूत्र से लगी है, है ना, बिल्कुल है, इचो अयवायावह, तो इसमें ये हो जाएगा नई धन इका। तो हमने बताया था आई और ई मिलकर के आई बन जाता है, क्या बन जाएगा? आई, और इसी में आयिका बनेगा, ठीक है। तो नायिका को कौन सा ही हो जाएगा? सा वाला, यानी कि सी आपका सही हो जाएगा। चलो जगदीश का संधि विच्छेद बताइए, जगत ईश, जगत ईश, जगत ईश या फिर जगत श, बताओ। तो आपका सही हो जाएगा जगत धन ईश, जगत धन ईश, यानी सी वाला यहाँ पर भी राइट है। हरे अत्र का संधि विच्छेद क्या होगा? हरे अत्र का संधि विच्छेद क्या होगा? हरे अत्र का संधि विच्छेद क्या होगा बता दीजिए। हरे अत्र, हरे अत्र का संधि विच्छेद हरे अत्र होगा। ये कौन सी संधि है? पूर्व रूप संधि है, पूर्व रूप संधि है। हरे धन अत्र हरे अत्र हो जाएगा। अब मक्षिकाणाम में समास, निर्मक्षिका, अच्छा मक्षिकाणाम नहीं है, ये है निर्मक्षिकम। मक्षिकाणाम में समास बताना, तो भैया निर्मक्षिकम है, मक्षिकाणाम नहीं है, ठीक है, निर्मक्षिकम है, मक्षिकाणाम अभावः, इसका क्या हो जाएगा? मक्षिकाणाम अभावः, ठीक है, निर्मक्षिकम का मक्षिकाणाम अभावा, और ये अव्ययी भाव होगा, यहाँ पर लिख लीजिए निर्मक्षिकम, निर्मक्षिकम, निर्मक्षिकम इसका है, तो इसको आप लिखिएगा, ठीक है। तो निर्मक्षिकम माने मक्षिकाणाम अभाव, इसको याद रखना, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है, अव्ययी भाव है। अच्छा अच्छा मक्षिकाणाम वहाँ ये भी गलत हो गया, निर्मक्षिकम देखना, निर्मक्षिकम, ठीक है, रक्त वस्त्रम होगा, यहाँ पे आप कर लीजिए रक्त वस्त्रम, यहाँ पे कर लीजिए रक्त वस्त्रम। अगर हम कहते हैं रक्त वस्त्रम में, तो यहाँ पे आपको रक्त वस्त्रम करना है, रक्त वस्त्रम, तो रक्त वस्त्रम में आपको बताना है कौन सा आपको वो है, क्या समास। रक्त वस्त्रम में बताओ कौन सा समास है। रक्त वस्त्रम में बताओ तो रक्त वस्त्रम में आपका कर्मधारय समास होगा। यहाँ पर निर्मक्षिकम नीचे लिखा हुआ है, निर्मक्षिकम मक्षिकाणाम अभाव अव्ययी भाव हो जाएगा। और रक्त वस्त्रम में हमेशा आप रखिए कर्मधारय विशेषण है, है ना। रक्त मीन्स होता है लाल। अब कहता है तिष्ठ और अपिबतम किस धातु लकार पुरुष तथा वचन का रूप है। तो तिष्ठ किसका है? तिष्ठ बताओ भाई, तिष्ठ किसका रूप है? ये धातु लकार रूप बताने, तो तिष्ठ क्या है? तिष्ठ देखो स्था धातु है, स्था धातु है, और स्था धातु है तो लकार कौन सा होगा? लोट लकार है। स्था धातु है, लोट लकार है और मध्यम पुरुष है और एक वचन है। समझ में आया? मध्यम पुरुष है, एक वचन है। फिर कहता अपिबतम किस धातु और लकार तथा पुरुष का वचन है। अपिबतम में पा धातु है, अपिबतम में पा धातु है और लंग लकार है। पा धातु है और लंग लकार है और मध्यम पुरुष है, और जब मध्यम पुरुष है और द्विवचन है, ठीक है, मध्यम पुरुष है तो द्वि वचन है, हमेशा याद रखना द्विवचन है। फिर आया है नामसु, और नामस के लिए कमेंट कीजिए भैया, नामस के लिए फटाफट, हाँ फटाफट कमेंट कीजिए नामस, नामस के लिए। ये आपको बताना है नामसु, नामसु शब्द रूप जो है वो नामन के किससे लिया गया? नामसु शब्द रूप, नामसु। देखते हैं भाई कौन राइट आंसर बताता है। नामसु का बताइए, सप्तमी बहुवचन, तृतीया बहुवचन, चतुर्थी एक वचन या फिर प्रथमा एक वचन है? बिल्कुल सही बात है, सप्तमी का बहुवचन होगा ए, यहां पर राइट आंसर हमने कहा था जहां पे सु लगा हो या फिर ये शु लगा हो वहां सप्तमी का बहुवचन होता है, इसलिए यहां पर ए राइट आंसर है। आत्मभ्याम रूप आत्मन शब्द का क्या है? पंचमी द्विवचन, द्वितीया बहुवचन, तृतीया बहुवचन या षष्ठी एक वचन। तो आत्मा में मैंने कहा था भ्याम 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 लग जाए तृतीया चतुर्थी पंचमी का द्विवचन होता, तो तृतीया चतुर्थी पंचमी का द्विवचन, तो यहां पंचमी का द्विवचन ऑप्शन है, तो ये राइट है। अच्छा शिबू कुमार जी आप नए स्टूडेंट हैं? नहीं, मैंने तो कमेंट आपकी पहले भी पढ़ी है। अनंत सागर जी, अमरीश पांडे हैं, तपस्या सिंह हैं और नीलेश पाल जी हैं और सृजल पांडे हैं और प्रमोद भारद्वाज जी हैं। बिल्कुल, चलिए दृष्टवा में समास शब्द में प्रत्यय बताइए। दृष्टवा कल हमने प्रत्यय का वीडियो अपलोड कर दिया है, प्रत्यय पहचान सब बता दी है, तो कल ऑब्जेक्टिव प्रत्यय वाला कर दिया है, तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है।
मनीष चौधरी जी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहली PDF वहीं से डाउनलोड हो जाएगी और अन्य पेपर्स की भी वहीं से मिल जाएगी। तो दृष्टवा में देखो दृश्य धातु है और कत्वा प्रत्यय है, ठीक है? दृश्य धातु और कत्वा प्रत्यय है, दृश्य धातु कत्वा प्रत्यय है तो यहाँ पे कत्वा प्रत्यय आप लगा देंगे, सी राइट है। हतः में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ? कल ही हमने बताया था, तह तह लग जाए तो कत प्रत्यय होता है, हन धातु कत प्रत्यय। अगर हन धातु में कत प्रत्यय लगा दो तो शब्द बनता है हतः, ठीक है। फिर आता रेखांकित, कहता रेखांकित पद में आपको क्या बतानी है? रेखांकित पद में आपको बताना है विभक्ति तथा संबंधित नियम बताना है, ठीक है। तो अब यहां देखिए, मातु हृदयम कन्या प्रति स्निग्धम भवति, अब यहां प्रति लग गया है तो आप सूत्र लगाओ, कौन सा? अभितः परितः समया निकसा हा प्रति योगे अपि वार्तिक। वार्तिक है कि अभितः परितः समया निकसा हा प्रति, इतने शब्द आ जाएं तो द्वितीय विभक्ति होगी और द्वितीय विभक्ति होगी तो कर्म कारक होगा। तो यही वाला सूत्र लगाना, अभिता परिता वाला लगा देना। सह पादेन खंजः, वह पैर से लंगड़ा है तो पादेन येनांग विकारा से तृतीया विभक्ति हो जाएगी। श्री गुरुवे नमः, नमः स्वस्ति स्वाहा अलम वसट योगाच, यहाँ पे चतुर्थी हो जाएगी श्री गुरुवे नमः में, नमः स्वस्ति स्वाहा अलम वसट। अब यहाँ पे संस्कृत अनुवाद करने हैं आपको, मैं कल बाजार जाऊंगा तो यहां हो जाएगा अहम श्वः, कल का मनी आगे वाले कल का, श्वः आपणम, आपणम मीन्स क्या होता है बाजार, आपणम गमिष्यामि, क्या है गमिष्यामि, अहम श्वः आपणम गमिष्यामि, मैं कल बाजार जाऊंगा, वह अपने विद्यालय जाए। सह स्वविद्यालयम, स्वः सविद, सह स्वविद्यालयम, सह स्वविद्यालयम गच्छतु, है ना, गच्छतु मीन्स जाए, आज्ञा दे रहा है। व्यासपुत्र सुखदेव को नमस्कार है, तो आप लिखेंगे व्यासस्य पुत्रः, व्यासस्य पुत्रम सुखदेवाय, सुख देवाय, सुखदेवाय नमः। व्यासस्य पुत्रम सुखदेवाय नमः, सुखदेवाय ऐसे लिखना, सुखदेवाय नमः। और फिर है मोहन पैर से लंगड़ा है तो मोहनः क्या हो जाएगा, मोहनः पादेन, पादेन खंजः, मोहनः पादेन खंजः। रामायण के रचयिता वाल्मीकि थे, तो रामायणस्य, रामायणस्य रचयिता, रचयिता वाल्मीकि ही, वाल्मीकि ही आसीत, ठीक है, रामायण से रचयिता वाल्मीकि ही आसीत।